हलो दोस्तो नमस्कार मतियत परसाद टेक्निकल लिए चैनल में आप लोग एक बाद फिर स्वागत करता हूँ दोस्तो सियोमी की सब ब्रंड कंपनी रेडमी ने काफी लंबे इंतजार के बाद भारती मार्केट में अपना एक न्यू लेटेस्ट मिडरेंज स्मार्टफोन कर दिया है लांच जिसका नाम कंपनी ने रेडमी नोट 9 प्रो मैक्स रखा है दोस्तो यह इससे पहले भारती मार्केट में उपलद रेडमी नोट 8 के अपडेटेड वर्जन है स्मार्टफोन देखने में काफी अच्छे और काफी रेटेक्टिव है और भारती मार्केट में आपको हौाइट ब्लैक और ब्लू कलर में उपलद होने वाले है तो चलिए दोस्तो देख लेते हैं इस नोट 9 प्रो मैक्स के अन फीचर्स के बारे में और बात कर लेते हैं इसके कीमत के बारे में दोस्तों कर मैं सबसे पहले बात करूं इस रेडमी नोट 9 प्रो मैक्स के डीजाइन के बारे में तो हम सुरुआत करते हैं इसके बैक पैनल से यहां प बटन के साथ जो काफी अच्छा फीचर इस स्मार्ट फोन के अंदर लगता है अगर बात करते हैं इसके फ्रेंट पैनल डिजाइन के तो यहां पर आपको डॉट नौज डिजाइन की डिस्प्ले में रही है जिसका बाडी टू डिस्प्ले का जो रेशियो हो 89% का है इसके ला लिज्वैशन 24 सुगोडे 1080 का है इस डिस्प्ले का इसपेक्टर रेशियो 20y9 का है इसके साथ इसके डिस्प्लेए और इसके बैक पैनल पर आपको मिल जा रहा है प्raw आपको यह धिस्वेल कंपनी से स्मार्ट फोन के अंदर आपको दे रही है और दोस्तों इसे समार्ट फ GPU एड्रोनों का 618 काफी अच्छा प्रोसेसर है पर आप इस स्मार्टफॉन पर हाइवी गेम लंबे टाइम तक नहीं खेल पाएंगे क्योंकि इसमें कूलिंग टेकनलोजी कंपरी नहीं उपलब्द करवा रही है और दोस्तों यह स्मार्टफॉन भारती मार्केट में तीन वे आता है और इसके अलावे इसके रैम पर आपको मिल रही है टेकनलोजी LPDDR4X का जो कम पावर कंज्यूम करती है और आपको एक अच्छा परफॉर्मेंस देती है दोस्तों आप इसकी स्टोरेज को बढ़ा कर 512GB तक HD कार्ड के जरिये कर पाएंगे और दोस्तों इसमें कमप फोर कैमरे कंपनी उपलब दिकरवा रही है जो पहला है वो 60 फोर मेगा पिक्सल का इसमें मेंसेसर कंपनी उपलब दिकरवा रही है इसके लावा 8 मेगा पिक्सल का वाइड अंगल कैमरा आपको मिल जा रहा है 5 मेगा पिक्सल का इसमें माइक्रो सेंसर कंपनी उपलब दिक रही है इन कामेरों पर आपको AI का सपर्ट कंपनी दे रही है HDR और पैनरोमा जैसे फीचर इस स्मार्टफ़ून के अंदर कंपनी आपको दे ने वाली धो यह कैमरे इस स्मार्टफ़ून के अंदर कंपनी आपको USB Type-C का सपोर्ट दे रही है, काफी अच्छी बैक अपको इस स्मार्ट फोन के बैटरी में देखने को मिलेगा दोस्तों कर बात करें इसके अनने फीचर्स के बारे में तो यहाँ पर कंपनी आपको इसमें डिवल फोल जी सिम की सुग्धा दे रही है, वाई फाई दे रही है, ब्लूटूथ 5.0 दे रही है, जी पीएस दे रही है, एफम रेडियो दे रही है, 3.5 mm का आईडियो जैक दे USB Type-C में कंपनी उपलब्द करवा रही है, इसके अलावा भारतिया अनुसंदान इसरों का इसमें आपको एक नाविक टेक्नलोजी कंपनी उपलब्द करवा रही है, दोस्तों कर फाइनली बात करूं इसे सनाट फॉन के कीमत के बारे में, दो जो 6 GB RAM प्लस 64 GB स्टोरेज है, उसकी कीमत कंपनी ने 18,999 बे रुपए रही है, और दोस्तों यह समार्ट फॉन आपको 25 मार्च से एमा जोन में मिलने वाला है, इसके अलावा MI.com पर जो कंपनी के ओफिस्यल बेफसाइड है, वहां से भी आप इस समार्ट फॉन को परचेस कर पाएंगे, अगर आप लोग चाहते हैं परचेस करना इस समार्ट फॉन को तो एमा जोन या MI.com से जाकर परचेस कर पाएंगे, दोस्तों आप लोगों का क्या कहना इस समार्ट फॉन के फीचर्स, इसके कीमत के बारे में करपया नीचे कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा, मैं आप लोगों के लिए